नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। गेट सक्सेस 247 के एक और न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आप सभी के लिए राजस्थान करंट अफेयर्स का एक और नया वीडियो लेकर आ चुका हूँ। आज आपके 28 सितंबर, तो 28 सितंबर की मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे Rajasthan plus India plus world के यहाँ पे करंट अफेयर देखने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर भी जरूर करना। कल का क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं पहले कि हाल ही में राजस्थान की किस महिला को अमेरिकी वायुसेना में लेफ्टिनेंट नियुक्त किया गया है। नाम क्या है उनका? प्रज्ञा शेखावत। और आप सभी दोस्तों ने सही जवाब दिया था। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि अलवर को अन्य किस उपनाम से जाना जाता है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, फटाफट से इसका जवाब कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। अच्छा, इसमें जो अदर ऑप्शंस है वो भी किसी ना किसी जगह के उपनाम है, अगर आपको वो भी पता चल रहे हैं तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। चलिए आज के करंट अफेयर्स के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन के हाल ही में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उत्तर पश्चिम रेलवे मंडल, रेलवे जोधपुर मंडल का के जो हेड कांस्टेबल है उनको उत्तम जीवन रक्षा पदक से सम्मानित किया है। अब उनका नाम क्या है? मुकेश कुमार मीणा। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स यानी कि आरपीएफ, आरपीएफ के तीन जवानों को ड्यूटी के दौरान लोगों की जान बचाने के लिए जीवन रक्षक पदक से यहाँ पे सम्मानित किया है। एक तो मैंने आपको बता ही दिया है मुकेश कुमार मीणा, जिनको उत्तम जीवन रक्षक पदक से यहाँ पे सम्मानित किया है। अदर जो दूसरे दो है वो कौन है? जगबीर सिंह की यहाँ पे बात करेंगे, साथ में इनको भी मिला है। ये उत्तर रेलवे के कांस्टेबल है जगबीर सिंह, इनको मरणोपरांत सर्वोत्तम जीवन रक्षक पदक से सम्मानित किया है। और शिवचरण सिंह की यहाँ पे बात करेंगे तो पश्चिम रेलवे के कांस्टेबल है शिवचरण सिंह और इनको उत्तम जीवन रक्षक पदक से यहाँ पे सम्मानित किया गया है। बात समझ में आई, सभी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों आरपीएफ की। तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म देख लेते हैं, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। स्थापना कब हुई थी? 1872 के अंदर। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है दोस्तों नई दिल्ली में। और डायरेक्टर जनरल कौन है इसके वर्तमान में? अरुण कुमार। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में बीजेपी ने राजस्थान से किसको राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद दिया है? तो किसे दिया है? वसुंधरा राजे को। इंपॉर्टेंट है। आ, नया अभी इनका एक गठन किया गया है, उसमें एक नई टीम बनाई गई है, उसमें इनका अलग अलग मंत्रियों को अलग अलग पद दिए गए हैं। तो सभी आपको यहाँ पे डिटेल बताऊंगा। तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा इसके जो अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष तो बनाए गए हैं वसुंधरा राजे। अब राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है? जेपी नड्डा, ये भी याद रखिएगा। जेपी नड्डा की नई टीम में इस बार राज्य के चार नेताओं को अहम जिम्मेदारी दी गई है, जिनमें से एक मैंने आपको बता दिया है वसुंधरा राजे, जिनको राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद दिया गया है। दूसरे हैं भूपेंद्र यादव, इनको राष्ट्रीय महामंत्री का पद दिया गया है।
तीसरे हैं राज्यवर्धन सिंह राठौड़, ये जयपुर ग्रामीण से सांसद है राज्यवर्धन सिंह राठौड़, और इनको राष्ट्रीय प्रवक्ता, राष्ट्रीय जो प्रवक्ता होते हैं उनका पद दिया गया है। और चौथी है अलका गुर्जर, ये प्रदेश उपाध्यक्ष है अलका गुर्जर, और इनको राष्ट्रीय मंत्री का पद दिया गया है। समझ में आई बात? चारों आपको बता दी है, फिर से रिवाइज करवा देता हूँ। वसुंधरा राजे को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, भूपेंद्र यादव को राष्ट्रीय महामंत्री, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ को राष्ट्रीय प्रवक्ता और अलका गुर्जर को राष्ट्रीय मंत्री का पद यहाँ पे दिया गया है। अच्छा, राजस्थान में बीजेपी के वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष कौन है? सतीश पूनिया, वो भी साथ में याद रखिएगा। अच्छा, वसुंधरा राजे, इनके यहाँ पे बात आई है तो ये दो बार मुख्यमंत्री रह चुकी है राजस्थान की, है ना, ये आपको याद है। पहली बार कब रही थी? 2003 से लेकर 2008 तक ये पहली बार राजस्थान की मुख्यमंत्री रही थी और राज्य की ये प्रथम महिला मुख्यमंत्री बनी थी, इसलिए इम्पोर्टेंट रहता है। अच्छा, कहाँ से ये चुनाव लड़ती है या निर्वाचन क्षेत्र इनका कौन सा है? झालरापाटन झालावाड़, ये भी याद रखिएगा, क्योंकि आजकल जितने भी मंत्री वगैरह हैं उनका जो निर्वाचन क्षेत्र है वो पूछा जाता है। और राज्य में पहली बार, देखिए ये जो मुख्यमंत्री बनी थी 2003 से लेकर 2008 तक, उस समय राज्य में पहली बार भाजपा की जो आ, सरकार आई थी वो स्पष्ट बहुमत वाली सरकार बनी थी पहली बार इन्हीं के कार्यकाल के दौरान, ये याद रखिएगा। और दूसरी बार मुख्यमंत्री कब बनी थी? 2013 के अंदर। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह जसोल का निधन हो गया, उनका संबंध किस जिले से है? तो दोस्तों उनका संबंध है बाड़मेर से। तो पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री, विदेश मंत्री व रक्षा मंत्री रह चुके जसवंत सिंह जसोल का बयासी वर्ष की आयु में अभी हाल ही में 27 सितंबर को निधन हो गया है। इनका संबंध किस पार्टी से था? बीजेपी से, ये भी आपको याद होगा। जन्म इनका कब हुआ था? तीन जनवरी को, तीन जनवरी 1938 को इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे हुआ था? जसोल गांव बाड़मेर में। इनके इसलिए इनके नाम के पीछे जसोल लगता है, जसोल इनके गांव का नाम है और यह आता कहाँ पे? बाड़मेर जिले में। अच्छा, 1960 1960 के दशक में ये भारतीय सेना के अधिकारी भी रहे थे और 2001 में इनको सर्वश्रेष्ठ सांसद का सम्मान भी मिल चुका है। तो इम्पोर्टेंट बनता है आप सभी के लिए। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हाल ही में किस राज्य की रोडवेज को excellence in transport mobility category में राष्ट्रीय पीएसयू अवार्ड यानी कि नेशनल पीएसयू अवार्ड दिया गया है? तो किस राज्य की रोडवेज को दिया गया? राजस्थान की। तो अभी हाल ही में पांचवें राष्ट्रीय पीएसयू समिट एवं अवार्ड्स का आयोजन किया गया और इसमें राजस्थान रोडवेज के जो सीएमडी हैं, नाम क्या है, नवीन जैन, नवीन जैन को excellence in transport mobility category में राष्ट्रीय पीएसयू अवार्ड दिया गया है। यह अवार्ड उन्हें रोडवेज द्वारा कोरोना महामारी के दौरान पाँच लाख से अधिक लोगों को अपने गंतव्य तक पहुंचाने का कार्य करने के लिए दिया गया है। अच्छा, ये जो पांचवें राष्ट्रीय पीएसयू समिट और अवार्ड सम्मान समारोह है, इसका आयोजन कब हुआ था? इसका आयोजन अभी हाल ही में 25 सितंबर को किया गया था। तो इंपॉर्टेंट बनता है आपके लिए ये क्वेश्चन भी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्या हाल ही में राजस्थान के किस स्वतंत्रता सेनानी का निधन हो गया है? नाम क्या उनका? गणपत राम। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो आज़ादी के आंदोलन के लिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज के सिपाही गणपत राम का झुंझुनू जिले के सूरतगढ़ क्षेत्र के कुलोठ कला गांव में निधन हो गया है और इनकी आयु क्या थी? सौ वर्ष की आयु में इनका हाल ही में निधन हो गया है। इंपॉर्टेंट बनता है आप सभी के लिए। कहाँ के निवासी थे अगर ये पूछे तो झुंझुनू जिले के। साथ में ये भी याद रखिएगा। अदर ऑप्शंस के यहाँ पे बात करते हैं, बी डी अग्रवाल, तो ये प्रमुख उद्योगपति थे एवं जमींदारा पार्टी के संस्थापक राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। जकिया इनाम की बात करते हैं तो टोंक से कांग्रेस की तीन बार विधायक रह चुकी है तथा पूर्व चिकित्सा मंत्री रह चुकी थी, इनका भी हाल ही में निधन हो गया था। डॉक्टर हरि सिंह की बात करते हैं तो राजस्थान के पूर्व मंत्री व प्रसिद्ध सर्जन रह चुके थे, इनका भी हाल ही में निधन हो गया था और इनका संबंध राजस्थान के सीकर जिले से था। तो जो अदर ऑप्शंस लिए हैं वो भी ऐसे लिए जिनका अभी हाल ही में निधन हुआ है। और दोस्तों अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ ही इंस्टाग्राम, फेसबुक और जो हमारे व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट डिटेल है वो भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ जाके उन्हें भी फॉलो कर लेना। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कि हाल ही में राजस्थान के किस जिले में मेडिकल कॉलेज के निर्माण के लिए 50 करोड़ रुपए के बजट को यहाँ पे मंजूरी दी गई है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका झुंझुनू। तो राजस्थान के झुंझुनू जिला मुख्यालय पर प्रस्तावित मेडिकल कॉलेज के निर्माण के लिए राज्य सरकार ने 50 करोड़ रुपए के बजट को यहाँ पे मंजूरी दे दी। अच्छा, झुंझुनू से एक करंट अफेयर्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको यहाँ पे क्वेश्चन रिवाइज करवाता हूँ। झुंझुनू निवासी प्रज्ञा शेखावत को अमेरिकी वायुसेना में लेफ्टिनेंट नियुक्त किया गया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके लिए क्वेश्चन बनेगा, झुंझुनू से संबंधित है इसलिए आपको यहाँ पे करवा दिया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में केंद्रीय औषधीय एवं सगंध पौधा संस्थान द्वारा बुढ़ापा रोकने वाली चाय बनाई गई है। यह संस्थान कहाँ पे स्थित है? यह दोस्तों लखनऊ में। अब आपके आंखों में चमक आ गई होगी कि बुढ़ापा रोकने वाली चाय आ गई है तो हम भी पी लेंगे और हम भी बूढ़े नहीं होंगे। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, सिंपल सी चीज़ है, यहाँ पे आपको समझा दूंगा।
तो अभी हाल ही में केंद्रीय औषधीय एवं सगंध पौधा संस्थान, जिसे शॉर्ट में हम सी मैप कहते हैं, सी मैप का फुल फॉर्म इंग्लिश में क्या होता है? Central Institute for Medicinal and Aromatic Plants. C MAP द्वारा ऐसी चाय बनाई गई है जो बुढ़ापा रोकने के साथ अल्जाइमर और पार्किंसन ठीक करने में भी मददगार है। अल्जाइमर और पार्किंसन क्या है? ये एक प्रकार के रोग है जो अभी समझा दूंगा आपको। और इसमें कोआगुलेटिन गुण है जिससे रक्त में जमाव नहीं होता है। देखिए सिंपल सी चीज़ है, बुढ़ापा रोकने वाली चाय का मतलब क्या है कि इसके सेवन से जो उम्र से पहले ही आजकल लोग बूढ़े दिखने लग जाते हैं, त्वचा में झुर्रियाँ पड़ जाती है, वो सब नहीं होगी। हालांकि उम्र बढ़ेगी, सेम वैसे ही चलेगा, लेकिन अगर इसे पीते हैं या इसका जो सेवन करते हैं उससे होगा क्या कि त्वचा में जो आपकी चमक रहेगी वो बरकरार रहेगी। मतलब अधिक उम्र तक भी आप ऐसा लगोगे कि आप अभी जवान हो। मतलब अगर आपकी एज ज़्यादा भी हो जाएगी तो भी आप दिखने में ऐसे ही लगोगे कि आप अभी जवान हो, तो उस टाइप से होगा। बाकी ऐसा कुछ नहीं है कि आपकी उम्र कम हो जाएगी या फिर बहुत ज़्यादा साल तक जीने लग जाओगे, वो ज़्यादा इसमें नहीं है। तो लखनऊ में है ये, इसका जो ये जो संस्थान है वो लखनऊ में है, और लखनऊ कहाँ पड़ता है? यूपी के अंदर। अच्छा, दो मैंने आपको चीज़ें यहाँ पे बताई थी, अल्जाइमर और पार्किंसन, ये एक प्रकार के रोग है। अल्जाइमर रोग में क्या होता है कि ये एक लगातार बढ़ने वाला रोग है जिसमें याददाश्त और अन्य महत्वपूर्ण दिमागी काम करने की जो क्षमता है वो नष्ट हो जाती है। अल्जाइमर डिजीज़, या ऐसे कह सकते हैं भूलने का रोग, भूलने की बीमारी, ऐसा कह सकते हो। और इसका जो नाम है वो अलोइस अल्जाइमर पर रखा गया है, जिन्होंने सबसे पहले इसका विवरण दिया था। दूसरा रोग पार्किंसन रोग है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र का एक विकार है जो अक्सर कपकपी के साथ गतिविधि को प्रभावित करता है। ये रोग किसी को तब होता है जब रसायन पैदा करने वाली जो मस्तिष्क की कोशिकाएं हैं गायब होने लगती है। तो दोनों रोग के बारे में बता दिया है। अच्छा, यहाँ पे हमने किसी संस्था की बात करती आ, की थी, सी मैप के बारे में आपको मैंने यहाँ पे बताया था, Central Institute of Medicinal and Aromatic Plants, यानी कि केंद्रीय औषधीय एवं सगंध पौधा संस्थान। स्थापना कब हुई थी? 1959 में। हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ, यूपी में। और वर्तमान में इसके डायरेक्टर कौन है? प्रोफेसर अनिल कुमार त्रिपाठी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हिमाचल प्रदेश कैबिनेट ने भाजपा के दिग्गज नेता व पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की प्रतिमा स्थापित करने का काम किस मूर्तिकार को देने का यहाँ पे निर्णय लिया है? नाम क्या है? रामवंजी सुतार। तो अभी हाल ही में हिमाचल प्रदेश कैबिनेट ने भाजपा के दिग्गज नेता व पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की प्रतिमा स्थापित करने का काम स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के मूर्तिकार रामवंजी सुतार को देने का निर्णय लिया है। रामवंजी सुतार, इनको पद्म भूषण और पद्मश्री भी मिल चुका है और ये इस प्रतिमा को स्थापित करेंगे। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की बात की है तो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के बारे में आपको पता ही है, एक सौ बयासी मीटर ऊंची जो प्रतिमा बनी थी उसके जो मूर्तिकार थे वो रामवंशी सुतारी थे। ऊंचाई क्या थी? एक सौ बयासी मीटर। और ये भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री तथा प्रथम गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को समर्पित एक स्मारक है। कौन सा? Statue of unity. कहाँ पे स्थित है? गुजरात के भरूच के निकट नर्मदा जिले में स्थित है। और नर्मदा नदी के एक टापू है जिसका नाम है साधु बेट, वहाँ पे स्थित है। साधु बेट नामक टापू पर यह स्थित है। तो सरदार सरोवर बांध है उसके निकट है। और इसका जो शिलान्यास है वो कब हुआ था? 31 अक्टूबर 2013 को, जो सरदार पटेल का जन्म दिवस था उस मौके पर। और इसका इनका जो उद्घाटन है वो कब किया गया था? वो भी इनके जन्म दिवस के मौके पर ही किया गया था, 31 अक्टूबर 2018 को, है ना। दोनों ही जगह मोदी जी ने उद्घाटन किया था। और जब इसका शिलान्यास किया था, जब मोदी जी मुख्यमंत्री थे गुजरात के, और जब इसका उद्घाटन किया गया था तब मोदी जी प्रधानमंत्री थे भारत के। तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। रामवंशी सुतार के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है, ये भारत के प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं और कहाँ के रहने वाले हैं? महाराष्ट्र के। ये भी साथ में याद रखिएगा। और इनको टैगोर कल्चरल अवार्ड भी मिला था हाल ही में 2018 के अंदर, और इनको पहले पद्मश्री और पद्म भूषण भी मिल चुका है। अदर ऑप्शंस के यहाँ पे बात करेंगे, रतनलाल की बात करूँ तो विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 इन्होंने हाल ही में जीता था। वेद प्रकाश दुदेजा, इनकी बात करें, infra business leader of the year का अवार्ड इनको मिला था। डेविड एटनबरो इंपॉर्टेंट है, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से इनको हाल ही में सम्मानित किया गया था। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया गया 27 सितंबर को। तो हर साल 27 सितंबर को दुनिया भर में पर्यटन को बढ़ावा देने, इसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से विश्व पर्यटन दिवस मनाया जाता है 27 सितंबर को। संयुक्त राष्ट्र संघ ने 1980 के अंदर, याद रखिएगा 1980 से 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के तौर पर मनाने का निर्णय लिया। यानी कि पहली बार कब मनाया गया था? 1980 के अंदर। और ये 27 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन 1970 में विश्व पर्यटन संगठन का जो संविधान है उसे स्वीकार किया गया था। अच्छा, 2020 की थीम भी देख लीजिए, टूरिज्म एंड रूरल डेवलपमेंट, यानी कि पर्यटन और ग्रामीण विकास, 2020 की इस बार की थीम है। अच्छा, 27 सितंबर को भारत में एक और दिवस मनाया गया था, डॉटर्स डे, यानी कि बेटी दिवस, है ना। हिंदी में कहें तो बेटी दिवस या फिर इंग्लिश में कहें तो डॉटर्स डे। कब मनाया गया था? 27 सितंबर को। बेसिकली हर साल 27 सितंबर को नहीं आता है, ये सितंबर के चौथे संडे को, सितंबर महीने का जो चौथा यानी कि फोर्थ संडे है, चौथा रविवार है, उसको ये मनाया जाता है। अच्छा, वर्ल्ड डॉटर डे, ये तो हमने डॉटर डे भारत की बात कर ली है। एक वर्ल्ड डॉटर्स डे मनाया जाता है जो कि 28 सितंबर को मनाया जाता है, ये भी साथ में याद रखिएगा। दिवस की बात आई है तो दिवस यहाँ पे हम डेली की तरह आज भी रिवाइज करेंगे। 5 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस और राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया गया था। 7 सितंबर को international day of clean air for blue skies मनाया गया। 8 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, 14 सितंबर हिंदी दिवस, 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस और इंजीनियर्स डे मनाया गया। 16 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया गया। 17 सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया गया। 18 सितंबर को तीन दिवस आ गए थे, विश्व बांस दिवस, अंतर्राष्ट्रीय समान वेतन दिवस और विश्व जल निगरानी दिवस। 19 सितंबर को इंटरनेशनल रेड पांडा डे और अंतर्राष्ट्रीय तटीय स्वच्छता दिवस। 21 सितंबर को वर्ल्ड अल्जाइमर डे और वर्ल्ड पीस डे। 22 सितंबर को वर्ल्ड राइनो डे और वर्ल्ड रोज डे। 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, 24 सितंबर को विश्व समुद्री दिवस, 25 सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस, 26 सितंबर को विश्व पर्यटन स्वास्थ्य दिवस और 27 सितंबर आज हमने देख ही लिया है विश्व पर्यटन दिवस और डॉटर्स डे जो कि भारत में मनाया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर कि हाल ही में बीसीसीआई द्वारा अखिल भारतीय महिला चयन समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? नाम क्या है? नीतू डेविड। तो हाल ही में बीसीसीआई ने अखिल भारतीय महिला चयन समिति की नियुक्ति की, जिसका अध्यक्ष भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व left arm spinner Neetu David को बनाया गया है। नीतू डेविड 5 सदस्यीय समिति की यहाँ पे अध्यक्षता करेगी। इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अच्छा, अदर ऑप्शंस के यहाँ पे बात करें जाए, शिवांगी सिंह मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लड़ाकू राफेल उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बन गई है। कलीपुरी 2020 का इम्पैक्ट वुमेन अवार्ड इनको मिला था हाल ही में। एम वीर लक्ष्मी इंपॉर्टेंट है, भारत की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर बनी है, इनका संबंध तमिलनाडु से है। यहाँ पे बात दोस्तों बीसीसीआई की की है तो फुल फॉर्म क्या होता है? Board of cricket, board of control for cricket in India. स्थापना 1928 में हुई थी। हेडक्वार्टर दोस्तों है इसका वानखेड़े स्टेडियम मुंबई में है। वर्तमान में इसके सेक्रेटरी यानी कि सचिव कौन है? जय शाह। और प्रेसिडेंट कौन है सभी को पता है, सौरव गांगुली। अगला क्वेश्चन, कि हाल ही में किस नदी में कैटफिश प्रजाति की दो अमेरिकी मछली मिली है हाल ही में? तो किस नदी में? गंगा नदी में। तो हाल ही में गंगा नदी में 3 और 24 सितंबर को कैटफिश प्रजाति की दो मछलियों के मिलने से वैज्ञानिकों के होश उड़ गए हैं। अब होश क्यों उड़ गए हैं भैया? आप यही पूछोगे, सिंपल सी चीज़ है, मछली तो मिली है, कोई डायनासोर थोड़ी ना मिला है। तो देखिए यहाँ पे इनके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। ये अमेरिका की अमेजन नदी में पाई जाती है। जो ये यहाँ पे कैटफिश प्रजाति की दो मछली मिली है गंगा नदी में, ये बेसिकली कहाँ पे पाई जाती है? अमेरिका की जो अमेजन नदी है वहाँ पे पाई जाती है। और इसमें ना ही तो कोई खाद्य गुणवत्ता है और ना ही कोई औषधीय गुण है। और ये पारिस्थितिकी के लिए बेहद खतरनाक मानी जाती है क्योंकि ये जलीय जीवों को खा जाती है। तो बेसिकली गंगा में ऐसी प्रजाति की मछलियाँ नहीं रहती है, इसीलिए यहाँ पे थोड़ी खतरे की बात यहाँ पे मानी जा रही है कि अगर इनकी संख्या बढ़ गई तो यहाँ की जो मछलियाँ हैं, यहाँ के जो दू, दूसरे जो जलीय जीव है उनको खतरा है। इसीलिए वैज्ञानिकों के यहाँ पे होश उड़े हुए हैं। अच्छा, बात यहाँ पे दोस्तों गंगा नदी की की है। उद्गम कहाँ से होता है आपको पता है ना? गंगोत्री हिमनद, जो कि है उत्तराखंड में। और इसका मुहाना यानी कि एंड कहाँ होता है? सुंदरवन, बंगाल की खाड़ी, बांग्लादेश में। अच्छा, गंगा नदी के किनारे बसे शहर कौन कौन से हैं? अगर आपको पता है तो मेरे साथ साथ रिवाइज करिए। एक तो दोस्तों कानपुर है, कानपुर यूपी में आता है। फिर आता है आपका वाराणसी, वो भी यूपी में है। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट शहरों की बात करते हैं क्योंकि एग्जाम में आते हैं आपके आजकल कि इस नदी के किनारे बसे शहर कौन से हैं। फिर आपका आ जाता है इलाहाबाद, जिसे अब प्रयागराज कहा जाता है, वो भी यूपी में आपका। उसके बाद आपका पटना, जो कि है बिहार में, ठीक है। और उसके बाद में आता है हरिद्वार, जो कि है उत्तराखंड में। फिर आता है ऋषिकेश, ऋषिकेश कहाँ पे है? ये भी आपके उत्तराखंड में। तो ये सभी जो शहर है वो गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। मेन मेन बताएं आपको बड़े बड़े। तो आज के ग्यारह क्वेश्चन यहीं पे समाप्त करते हैं, विद फुल डिटेल्स आपको करवा दिए। मेरे हिसाब से आपको हर एक चीज़ समझ में आ गई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करें। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।